ये शेयर अब हमें वापस एक अप ट्रेंड की ओर आता हुआ दिखाई दे रहा है और एक ब्रेकआउट हमें आता हुआ इसमें क्लियरली दिखाई देता है। स्पेशली अगर मैं यहाँ से एक 12 जून के बाद एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, ये ट्रेंड लाइन मुझे क्लियरली अप ट्रेंड को आते हुए दिखाई देती है। इसका short term target at present से लेकर के मुझे शॉर्ट टर्म टारगेट इसका 180 से 190 के बीच में आता हुआ दिखाई देता है। Rain Industries Limited carbon, cement और एडवांस मटेरियल products मैन्युफैक्चरिंग में एक लीडिंग कंपनी है। कंपनी तीन कंटिनेंट्स और आठ कंट्रीज़ में मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि कंपनी के शेयर्स में यदि अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इसका हमें क्या बेनिफिट मिल सकता है, क्या इस लेवल पे हमें शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, जहां हम एनालाइज करेंगे आज के इस वीडियो में Rain Industries Limited के बारे में। Rain Industries Limited BSE और NSE दोनों ही जगह पे रजिस्टर्ड है। कंपनी ए ग्रुप के अंदर आती है। करंट प्राइस है 170.40 का। मार्केट कैप्चरिंग है 5730.56 करोड़ की। एक साल के अंदर जो शेयर का प्राइस है वो one forty two rupees one forty two point three से बढ़कर के दो सौ छः रुपये एटी पैसे तक हाई गया था और एट प्रेजेंट इसका share price है 170.40। वॉल्यूम अगर हम देखते हैं तो एट प्रेजेंट इसकी वॉल्यूम है one lakh forty five thousand five sixty five. Share का पी रेशो है 203.22 यानी पी रेशो बहुत ज़्यादा है। अर्निंग पर शेयर है 0.82, सेल है 15.36, शेयर का फेस वैल्यू है दो रुपये का और अपने फेस वैल्यू पर शेयर ने पिछले जो डिविडेंड दिया था वो 50% दिया था, यानी हर एक शेयर के पर एक रुपये का डिविडेंड कंपनी ने पीछे दिया हुआ है। आइए एनालाइज करते हैं शेयर के चार्ट पैटर्न को। हम चार्ट पैटर्न को देखते हैं तो शेयर के प्राइस में एक कंसोलिडेशन जोन हमें दिखाई देता है, जो कि हमें दिखाई देता है 162 और वन सिक्सटी सेवेंटी के आसपास। 160 और 170 को अगर एक रेंज बाउंड ले लेते हैं तो इसमें एक शेयर काफ़ी समय से एक कंसोलिडेशन करता आ रहा है। शेयर में काफ़ी उतार चढ़ाव हमें देखने को मिलता है पिछले कुछ टाइम से। अब देखते हैं कि यहाँ पर जो शेयर का प्राइस है वो हाई गया था two hundred six point three five, ये शेयर का प्राइस था सात सितंबर 2022 को। उसके बाद शेयर में एक हमें गिरावट देखने को मिली थी। शेयर का प्राइस अपने हाई से गिरता हुआ नीचे पहुंचा था और ये था तीस सितंबर 2022 को, जहां पर शेयर का प्राइस आकर के one fifty four rupees eighty पैसे पर आया था। उसके बाद हम देखते हैं वापस शेयर ने एक अप ट्रेंड लिया था और शेयर बढ़कर के वापस गया था अप ट्रेंड पर और यहाँ पर पहुंचा था 190.85 में, ये था पाँच दिसंबर 2022 को। लेकिन उसके बाद भी लगातार शेयर में अप डाउन चलता रहा है। फिर हम देखते हैं कि शेयर का प्राइस अपने एक सेकेंड हाई जो वन नाइन्टी रुपीज़ का था पाँच दिसंबर को, उसके बाद गिर करके वापस नीचे आया था और इसने नीचे टच किया था ये वन फोर्टी फोर के आसपास का। ये था 28 मार्च 2023 को, लेकिन 28 मार्च 2023 के बाद लगातार शेयर्स में हमें एक अप ट्रेंड आता हुआ दिखाई देता है। अगर हम इस पर्टिकुलर जोन को ध्यान से देखें तो हमें दिखाई देता है कि पिछले जून और जुलाई के पूरे मंथ में शेयर 162 और 168 के ही रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। यानी कि इस जो शेयर है वो 162 को ब्रेक नहीं कर रहा है नीचे की ओर और, और ऊपर की ओर शेयर 168 के ही कंसोलिडेट में जाता है। लेकिन पिछले कुछ समय से हम देख रहे हैं कि शेयर में एक वापस हमें एक अप ट्रेंड आता हुआ दिखाई देता है, यानी कि यहाँ पर शेयर में अब एक नया स्टॉप जो सपोर्ट जोन हम देखें तो सपोर्ट का एक लेवल देखते हैं जो 162 का ही है और शेयर उससे ऊपर ही जाता है। जैसे अगर शेयर यहाँ से कुछ गिरता है तो वो अपना एक 160 का जो 162 का एक सपोर्ट है उसको लेकर के वापस अप ट्रेंड की ओर जाना दिखाई देता है। दूसरी ओर हम ये भी देखें कि जो आरएसआई है वो भी 50 के आसपास में 54 अभी एट प्रेजेंट चल रहा है। तो इस शेयर में अगर इन्वेस्टमेंट करें तो हमें इसमें एक अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है, क्योंकि काफ़ी समय से शेयर अपने हाई लेवल से गिरता हुआ नीचे आया था और यहाँ पर अगर हम इन्वेस्टमेंट करें और इसमें कुछ समय के लिए बने रहें तो ये हमें अच्छा रिटर्न दे सकता है। साथ ही अगर हम पिछले चार्ट को देखते हैं एक साल का, तो एक साल का चार्ट हमें बताता है कि जो शेयर का प्राइस 203 से गिरता हुआ नीचे आया था और ये गिर कर के नीचे आया था हमारा जो 144 था, जो कि हमारे पास 28 मार्च को था, लेकिन वापस शेयर ने अप ट्रेंड लेना शुरू कर दिया है और शेयर अपने अप ट्रेंड की ओर ज़्यादा दिखाई देता है। लेकिन साथ ही हम ये भी देखेंगे कि जो हमारा 50 डी में और 200 डी में है वो अभी शेयर के करंट प्राइस से नीचे चल रहा है। 50 डी एम ए को हम देखते हैं तो ये है 163, जबकि 200 डी में 165 है। तो लगभग अपने 50 डी एम और 200 डी एम ए के लगभग आसपास ही शेयर चल रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस को अगर हम सेल में देखें, प्रॉफिट एंड लॉस में अगर हम सेल देखते हैं तो सेल का जो लास्ट दिसंबर 2022 से लेकर के हम अभी करंट प्राइस को करंट सिचुएशन देखते हैं तो इसमें थोड़ी सी हमें अप ट्रेंड आती दिखाई देती है। जो 2022 में सेल था वो twenty one thousand zero double one था, जो अभी प्रेजेंट में है twenty one thousand eight two eight. Operating profit में इसमें मामूली सी गिरावट हमें देखने को मिलती है, जो 3537 था लास्ट दिसंबर 2022 का और अभी जो है वो 3278 है। जहाँ तक कैश फ्लो की बात है तो कैश फ्लो में दिसंबर 2021 दिसंबर 2022 के अंदर इसमें एक अप ट्रेंड हमें देखने को मिलता है। 2021 का जो दिसंबर क्लोजिंग था वो 834 का था, जबकि 2022 में 1036 था, तो कैश में तो इम्प्रूवमेंट आता हुआ दिखाई देता है।
शेयर होल्डिंग पैटर्न को हम देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इसके अंदर हमें दिखाई देती है 41.14, जो कि जनवरी 2023 की है। एफ I I S का इसके अंदर 17.08% का इसके अंदर हिस्सेदारी है, डी I I S का है 0.23, गवर्नमेंट का 0.34 और जो पब्लिक है उसका इसमें 41.20 की होल्डिंग है। ओवरऑल अगर हम चार्ट को देखते हैं तो एक साल के अंदर जो रेन इंडस्ट्री है उसका जो इन्वेस्टर्स है उसमें अल्टीमेटली एक लॉस ही हमें देखने को मिलती है। जो रिटर्न है ये 10.93 का जो वैल्यू थी उसमें कमी आने को देखने को मिलती है, लेकिन पिछले छः महीने में इसमें थोड़ा सा एक अपमूव में आने को ट्रेंड हमें दिखाई देता है। छः महीने और तीन महीने को हम देखें तो पिछले कुछ समय से इसमें एक वापस अप ट्रेंड आता हुआ दिखाई देता है। वापस अपने चार्ट को हम देखें तो चार्ट हमें क्या बताता है, अगर हम चार्ट को देखते हैं तो चार्ट हमें सजेस्ट करता है कि ये शेयर अब हमें वापस एक अप ट्रेंड की ओर आता हुआ दिखाई दे रहा है और एक ब्रेकआउट हमें आता हुआ इसमें क्लियरली दिखाई देता है। स्पेशली अगर मैं यहाँ से एक 12 जून के बाद एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, ये ट्रेंड लाइन मुझे क्लियरली अप ट्रेंड को आते हुए दिखाई देती है। इसका short term target at present से लेकर के मुझे शॉर्ट टर्म टारगेट इसका 180 से 190 के बीच में आता हुआ दिखाई देता है। यदि आप इसमें एट प्रेजेंट लेवल पे इन्वेस्टमेंट करते हैं, जो कि अभी इसका करंट प्राइस है 168 रुपीज़ का, तो 168 से अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको यहाँ से एक शॉर्ट टर्म में टारगेट है 180 और 190 का। और साथ ही अगर आप इसमें बने रहते हैं तो फिर ये शेयर वापस 200 को क्रॉस करके फिर ये और तेज़ी से आगे की ओर बढ़ सकता है। दोस्तों, यदि आप किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप उसमें सभी तरह के रिस्क और रिवार्ड को ज़रूर चेक कर लें, तभी उस शेयर में इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। साथ ही अपनी आपकी शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म आवश्यकताएं हैं वो भी इसी किसी भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले ज़रूर जांच लेनी चाहिए, क्योंकि जो शेयर होते हैं काफ़ी वॉलेटाइल होते हैं। शेयर मार्केट में जितनी तेज़ी से प्रॉफिट आता है उतनी तेज़ी से शेयर में कमी भी आती है। इसलिए किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसके बारे में सभी जानकारी एकत्रित करने के बाद ही आपको शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। यदि आप मेरे चैनल नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.